आठ जून से बंद देश खुलने लगेगा। सख्ती और पाबंदियों पर क्रमशः ढील तो मिल ही रही थी। अब लॉकडाउन करीब करीब खत्म ही हो जाएगा। लॉकडाउन आम लोगों को कोरोना के संक्रमण से बचाने का एक प्रयास था और मिल रही छूट हमारी सुविधाओं के लिए है। इन पैंसठ सत्तर दिनों की बंदिशों से हम मानसिक रूप से तैयार हैं कि अब आने वाले दिनों में कोरोना के साथ ही रहना है। जब उसके साथ रहना ही नियति है, तब हमें उन गाइडलाइंस का पालन करना चाहिए जो हमारी सुरक्षा के लिए जारी हुए हैं। एक ओर छूट देने की प्रक्रिया है तो दूसरी ओर प्रदेश और देश में कोरोना वायरस से पीड़ितों की संख्या में भी लगातार वृद्धि हो रही है। भारत अब उन देशों में आ गया है जहां संक्रमित तेजी से बढ़ रहे हैं। चिंता इस बात की है कि सर्वाधिक प्रभावित देशों में संक्रमण नियंत्रित होने लगा है, तब भारत में दर बढ़ रही है। हम सातवें क्रम पर आ खड़े हुए हैं। संक्रमण की यही तेजी रही तो देश जुलाई से पहले ही नंबर एक बन जाएगा। देश की आबादी और भौगोलिक परिस्थितियों के मद्देनजर यह संख्या कम ही कही जाएगी। राहत की बात है कि भारत अभी भी सोशल ट्रांसमिशन से बचा हुआ है। दिल्ली, महाराष्ट्र, गुजरात आदि प्रदेशों में देश भर के सत्तर फीसदी संक्रमित हैं। शेष राज्यों के कुछ इलाकों में ही कोरोना का प्रकोप है। हम जागरूक रहें तो कोई कारण नहीं कि कुछ जिलों को छोड़ पूरा भारत कोरोना मुक्त हो जाएगा। हमें ध्यान रखना होगा कि सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी। कोरोना से जारी इस जंग में छत्तीसगढ़ का प्रदर्शन अब तक तो अच्छा रहा है। बड़े पैमाने पर भले ही जांच नहीं हो पा रही हो, लेकिन सुरक्षा के इंतजाम संतोषप्रद कहे जा सकते हैं। बावजूद इसके आदत से लाचार ऐसे भी लोग हैं जो शासन के प्रयासों में सेंधमारी में सफल हो रहे हैं। क्वारंटाइन सेंटरों में शासन के तमाम दावों के विपरीत अव्यवस्थाएं कायम हैं। जिम्मेदार लापरवाह हो रहे हैं। इन पर लगाम कसे जाने की आवश्यकता है। सफलता का श्रेय यदि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को दिया जा रहा है तो तनिक सी विफलता का ठीकरा भी उन्हीं के मत्थे फोड़ा जाएगा। यह राजनीति का सामान्य सा सिद्धांत है। शीर्ष पर ही निगाहें होती हैं, जो सीएम बघेल के लिए है वही प्रधानमंत्री मोदी के लिए भी लागू है। Bilaspur से आई इस खबर का जवाब कौन देगा कि 17 अप्रैल से 30 मई के बीच आठ हजार नौ सौ चौरानवे सेंपल एम्स रायपुर भेजे गए, जिनमें से 1200 को भेजने वालों की लापरवाही के कारण रिजेक्ट कर दिया गया और 608 सेंपल लापता हैं।
अब इन 2000 लोगों की तलाश और सैंपलिंग का काम हो रहा है। इन लापरवाह लोगों को आपदा काल में क्या सजा नहीं मिलनी चाहिए? इन बेपरवाहों ने समूची सरकार को कटघरे में खड़ा कर दिया है। आशीष सिंह के साथ मनीष शर्मा, DNX TV, Raipur.